जो व्यक्ति, जो समाज, योग से और साधना से चितना पिमुख होगा, वो समाज आत्मरक्षा के लिए कवच, दुर्ग और अस्त्रों और शस्त्रों के निर्माने ही तुर सदय पिवश्च होगा। व्यक्ति के अंतर मन से शुपता जितनी ही शीन होती जाएगे, योग की अगनी जितनी कम होती जाएगे, उसके जीवन में अंदकार की अगनी भी उतनी ही प्रचंड होती जाएगे। तमाज में ऐसे अभिमानी और एंकारी व्यक्तों की संक्या सदेव बढ़ती रहेगी पत्र